तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए scholarship की एक न्यू वीडियोस लेकर आ चुका हूं, जिसके अंदर एसबीआई की scholarship की बेनिफिट क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक के स्टूडेंट को मिलने वाली है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को यहाँ पर बता दूं, वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, क्योंकि बीच बीच में कुछ ऐसे प्रोसेस आते हैं जिसके बारे में आप सभी का यहाँ पर समझना जरूरी है। एक एक प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्या क्राइटेरिया होने वाला है, क्या आपको बेनिफिट मिलने वाला है और फाइनली आपको रजिस्ट्रेशन करके अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो पूरी अपडेट के लिए सीधे चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ, जहां से मैं आपको एसबीआई की scholarship के बारे में पूरी अपडेट प्रोवाइड कर पाऊंगा। लेकिन उससे पहले यहां पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे और मैं रोज आप सभी के लिए इसी तरह वीडियोस बनाता रहूं। तो यहाँ पर हम लोग बडी फॉर स्टडी के ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है। तो इसी के अंदर आपको यहाँ पर एसबीआई फाउंडेशन की तरफ sbi asha scholarship program 2022 देखने के लिए मिलेगी, जिसके अंदर आपको यहाँ पर क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट तक को पंद्रह हजार की एक साल के लिए यहाँ पर scholarship प्रोवाइड की जा रही है। इस प्लेटफॉर्म के बारे में बता दूं, buddy for study official platform है, जिसके अंदर आपको टाइम टू टाइम यहाँ पर कई सारे scholarship की अपडेट मिलती रहती है। पिछले साल भी कई सारे scholarship अपडेट आई थी, जिसके बारे में मैंने यहाँ पर वीडियोस भी बनाई थी। तो अब बात कर लेते हैं इस scholarship के अंदर क्या क्या एलिजिबिलिटी होने वाली है, क्या आपको बेनिफिट्स मिलने वाला है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगना है और फाइनली आपको कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से। तो कंपनी ने यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर रखा है, student studying in class six to twelve are eligible. मतलब जो स्टूडेंट क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व के बीच पढ़ाई कर रहे हैं वो लोग यहाँ पर एलिजिबल होने वाले इस scholarship के लिए। दूसरी पॉइंट यहाँ पर कंपनी ने मेंशन कर रखा है, applicants must have scored a minimum seventy five percent marks in previous academic year. मतलब जो भी आपका प्रीवियस एकेडमिक ईयर होगा उसका जो मार्कशीट होगा उसमें आपको 75% यहाँ पर होनी चाहिए, तो ही जाकर के आप इस scholarship के लिए यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तीसरी पॉइंट है, annual family income of the applicant must not be more than inner three lakh from all sources. मतलब जो भी आपकी यहाँ पर फैमिली इनकम है वो तीन लाख से यहाँ पर कम होनी चाहिए, तो ही जाकर के आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। तो इस scholarship प्रोग्राम में अप्लाई करने के लिए बहुत ही कम यहाँ पर क्राइटेरिया रखा गया है। अगर आप इसे फुलफिल करते तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं बेनिफिट की, तो यहाँ पर आपको fifteen thousand rupees for one year के लिए यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। तो फाइनली अब बात कर लेते हैं सबसे पहले डेडलाइन के बारे में। तो पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस इसके लास्ट डेट है। आपको पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस से पहले इस scholarship के लिए अप्लाई करना है। पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस के अगर आप बाद अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आप सेलेक्ट नहीं हो सकते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर फटाफट से अप्लाई करना है। तो अब सीधे चलते हैं हम लोग डॉक्यूमेंट्स की तरफ, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके यहाँ पर लगने वाले इस scholarship में अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स आपको अपने पास पहले से ही तैयार रखने होंगे, जिसके बाद आप यहाँ पर इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग डॉक्यूमेंट्स में आ चुके हैं। Marksheet of the previous academic year, जो भी प्रीवियस एकेडमिक ईयर आपका होगा उसका मार्कशीट आपके पास होना चाहिए। मतलब अगर आप सेवन्थ क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास सिक्स का मार्कशीट होना चाहिए। अगर आप इलेवंथ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास टेंथ का मार्कशीट होनी चाहिए।
उसी तरह government issued identify proof Aadhaar card, आपके पास आधार कार्ड होनी चाहिए। करंट ईयर एडमिशन प्रूफ, आपके पास करंट ईयर का एडमिशन प्रूफ भी होना चाहिए, एडमिशन लेटर होना चाहिए, या फिर institution identity card, bonafide certificate, ये सारी चीजें आपके पास होना चाहिए। आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा, admission proof, admission letter, identity card और बोनाफाइड सर्टिफिकेट। तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपके कॉलेज या फिर स्कूल से ही बन जाएंगे, इसमें कोई बड़ी इशू नहीं है, वो तुरंत बन जाते हैं। तो ये सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए। अब यहाँ पर फोर्थ पॉइंट है fee receipt for academic year 2022-23। तो जो भी 22-23 जो भी चल रहा है, जो भी जिस भी क्लास में अभी आप पढ़ रहे हैं उसका यहाँ पर फी रिसिप्ट भी होनी चाहिए। उसके बाद बैंक अकाउंट का डिटेल्स यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा, ताकि आप यहाँ पर अगर सेलेक्ट होते हैं तो आपको यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली पैसे भेज दिए जाएंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन भी है, यहाँ पर bank account details of applicant और पेरेंट, आप अपना भी डाल सकते हैं अगर आपका बैंक अकाउंट है, नहीं तो आप अपने पेरेंट का भी यहाँ पर बैंक अकाउंट डिटेल्स को डाल सकते हैं। तो यहाँ पर फोर्थ पॉइंट है सिक्सटीन है income certificate from government authority और सैलरी स्लिप। तो आपको इनकम सर्टिफिकेट और सैलरी स्लिप यहाँ पर चाहिए होंगे, तो ये डॉक्यूमेंट्स को आपको पहले तैयार करके रख लेना है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर फोटोग्राफ ऑफ the applicant, एक एप्लीकेंट का एक फोटोग्राफ होना चाहिए। तो अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी बहुत टाइम बची हुई है, 15 अक्टूबर 2022 लास्ट डेट होने वाली है, तो आपको डॉक्यूमेंट्स का इंतजाम पहले से करके रख लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर 2-3 दिन बाद या एक सप्ताह बाद भी आप चाहे तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं इस scholarship के लिए। तो फाइनली अब बात करते हैं आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना और साथ ही अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बडी फॉर स्टडी के ऑफिशियल साइट पर पहुंच जाना है, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दिया है। आपको साइड में यहाँ पर रजिस्टर का एक ऑप्शन दिख जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आप चाहे तो गूगल के साथ भी रजिस्टर कर सकते हैं या फिर यहाँ पर एक एक करके सारे डिटेल्स को फिल करके आप लोग यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, first name, last name, mobile number, valid email ID, password और फिर कंफर्म पासवर्ड। मतलब इसी पासवर्ड इसी मोबाइल नंबर के साथ आप लोगों को यहाँ पर एक अकाउंट को बनाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको अंदर जाने के बाद कुछ और भी आपसे यहाँ पर इंफॉर्मेशन मांगा जा सकता है, जैसे कि एजुकेशनल बैकग्राउंड डिटेल। तो सारे इंफॉर्मेशन को बिल्कुल सही तरीके से आप लोगों को वहां पर भी फिल करना है। तो फाइनली अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो आपको यहाँ पर अप्लाई नाउ का बटन दिख जाएगा, आपको अप्लाई नाउ के बटन पर जाकर के यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का यहाँ पर डैशबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि SBI Asha scholarship program आ जाएगा। इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए होंगे, सारे इंस्ट्रक्शंस को आप लोगों को सही तरीके से पढ़ने के बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट एप्लीकेशन पर जाकर के क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेस होगा, उसके बाद यहाँ पर ये चेक करेगा कि आप इस scholarship के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं। तो अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर एक न्यू पेज पर आ जाएंगे, जहां पर SBI Asha scholarship program 2022 का ये फॉर्म खुलकर सामने आ जाएगा, एप्लीकेशन खुलकर सामने आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने साफ साफ मेंशन कर रखा है fill correct details of student only, मतलब सिर्फ आपको अपना यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिल करना है। जो भी स्टूडेंट का पर्सनल डिटेल्स है उसे आपको यहाँ पर फिल करना होगा, जैसे कि नाम, मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर, ये सारी चीजें, date of birth, family income, permanent address, correspondence address, ये सारी चीजों को आपको यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से फिल करना है। फिर आपको यहाँ पर एजुकेशनल डिटेल्स को फिल करना होगा, फिर फैमिली मेंबर्स के बारे में बताना होगा, फिर कुछ डॉक्यूमेंट्स जो मैंने आपको बताया उसे आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, फिर बैंक डिटेल के बारे में आपको यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा। उसके बाद मोर अबाउट योरसेल्फ, आपको आपके बारे में यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर इंफॉर्मेशन भी शेयर करनी होगी।
तो ये तो बात होगी कि आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना और अप्लाई कैसे करना है इस scholarship प्रोग्राम के लिए। अब बात आती है आपको यहाँ पर कैसे सेलेक्ट किया जाएगा, क्या क्राइटेरिया होने वाला है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा what is the selection process for this scholarship program. तो इस scholarship प्रोग्राम में सेलेक्ट सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होने वाला है, तो कंपनी ने यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर रखा है। यहाँ पर आपके एकेडमिक मेरिट को देखते हुए और फाइनेंशियल बैकग्राउंड को देखते हुए आपको यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। Initial shortlisting of applicants based on their academic merit and financial background. जो भी इनिशियल यहाँ पर शॉर्टलिस्टिंग होगी कैंडिडेट की, उसके एकेडमिक मेरिट को और फाइनेंशियल बैकग्राउंड को देखते हुए उसे यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद फाइनल सिलेक्शन के लिए एक टेलीफोनिक इंटरव्यू भी यहाँ पर होने वाली है। जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उसकी यहाँ पर एक टेलीफोनिक इंटरव्यू होगी जिसमें कि डॉक्यूमेंट को वेरीफाई यहाँ पर किया जाएगा। तो यहाँ पर एक और जरूरी क्वेश्चन है, if I selected for this program how will I receive the scholarship fund. मतलब अगर आप इस प्रोग्राम में सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको यहाँ पर scholarship के फंड मतलब अमाउंट कैसे भेजा जाएगा। तो यहाँ पर कंपनी ने साफ साफ मेंशन कर रखा है, upon selection the scholarship amount will be directly transferred into the bank account of the scholar. मतलब जो भी स्कॉलर्स होंगे, जो भी फॉर्म को फिल करते टाइम आप लोग जो भी यहाँ पर अकाउंट डिटेल्स यहाँ पर भरिएगा उसी में आपका जो भी फंड होगा scholarship का वो यहाँ पर डायरेक्टली ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों कोई भी scholarship हो उसका एक डेडलाइन होता है, डेडलाइन से पहले हमें यहाँ पर scholarship के लिए अप्लाई करना होता है। तो दोस्तों कोई भी अपडेट आपसे छूटे नहीं, इसके लिए मैंने एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया है जिसे आप लोगों को ज्वाइन करना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दिया है, वहां पर जैसे मैं वीडियोस बनाता हूँ तुरंत अपडेट कर देता हूँ ताकि आप सभी को यहाँ पर तुरंत अपडेट मिल जाए जो भी नई वीडियोस यहाँ पर आएगी। तो इसलिए आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करें और इसी के साथ वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।